जय श्री राम मित्रों, आपके अपने YouTube channel bhaktiRas पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदुओं के पवित्र धार्मिक ग्रंथ महाभारत आज भी अनेकों रहस्यों को खुद में समेटे हुए है, जिनमें से कई रहस्यों की गुत्थी आज तक कोई नहीं सुलझा पाया है। हालांकि यह भी सत्य है कि इस युग में एक से बढ़कर एक योद्धाओं ने जन्म लिया था। यहाँ तक कि श्री हरि के भगवान श्री कृष्ण अवतार की अद्भुत लीलाओं का जिक्र भी महाभारत की कहानी में मिलता है। ऐसे में महाभारत न केवल एक ग्रंथ है, बल्कि यह ऐसे युग की कथा है जो कि आधुनिक मनुष्य को कर्तव्यों और धर्म पालन का बोध कराती है। आज की वीडियो में हम रहस्यमय कवच और कुंडल पर चर्चा करेंगे कि देवराज इंद्र ने कर्ण के कवच और कुंडल का क्या किया, क्या वो इंद्रलोक ले गया था अथवा पृथ्वी पर ही कहीं छुपा दिए थे। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इसी आशा के साथ चर्चा आरंभ करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कर्ण माता कुंती के ज्येष्ठ पुत्र थे, लेकिन माता कुंती ने लोकलाज के भय से उन्हें नदी में विसर्जित कर दिया था, क्योंकि माता कुंती को भगवान सूर्य के आशीर्वाद से कर्ण नामक पुत्र की प्राप्ति अविवाहित होने के दौरान हुई थी, जिसके बाद एक अधिरथ ने अपनी पत्नी राधा के साथ मिलकर कर्ण का पालन पोषण किया। हालांकि कर्ण को जीवन भर सूत पुत्र कहकर लोगों ने संबोधित किया, किंतु उसके पराक्रम और बल की प्रशंसा स्वयं भगवान श्री कृष्ण भी किया करते थे। दूसरी ओर कर्ण को भगवान सूर्य ने शक्तिशाली कवच और कुंडल दिए थे, जिनके होते हुए कर्ण को कभी कोई परास्त नहीं कर सकता था। ऐसे में जब महाभारत का युद्ध हुआ, तब भगवान श्री कृष्ण ये जानते थे कि जब तक कर्ण के पास कुंडल और कवच है, तब तक अर्जुन के प्राणों पर संकट है, इसलिए उन्होंने इंद्र देवता को एक ब्राह्मण का वेश धारण करके कर्ण के पास भेजा। उधर कर्ण जब सूर्य उपासना के पश्चात राजमहल की ओर लौट ही रहा था कि तभी इंद्र देवता एक ब्राह्मण का वेश लेकर उत्पन्न हुए। हालांकि कर्ण को इस बात का पूर्वाभास था कि यह ब्राह्मण कोई और नहीं स्वयं इंद्र देवता है, लेकिन उसने उनके आग्रह करने पर उन्हें अपने कुंडल और कवच दान में दे दिए, और इस दान के बदले में कर्ण ने भगवान इंद्र से कुछ भी नहीं मांगा। कहते हैं तभी से कर्ण एक महान दानवीर कहलाया। इस प्रकार कर्ण द्वारा भगवान इंद्र को अपने कुंडल और कवच देने के पश्चात वह महाभारत की युद्ध भूमि में अर्जुन के हाथों वीरगति को प्राप्त हो गया। तत्पश्चात ही समस्त पांडव भाइयों को ये ज्ञात हुआ था कि वह उनका ज्येष्ठ भ्राता है। उधर भगवान इंद्र ने कर्ण से उसके कुंडल और कवच छल से प्राप्त किए, जिसे वह अपने साथ स्वर्ग नहीं ले जा सके, और उन्होंने उन्हें एक समुद्र में ले जाकर डाल दिया। कहते हैं भगवान इंद्र ने कर्ण से प्राप्त कुंडल और कवच को ओडिशा राज्य के पुरी में कोणार्क के निकट छुपाया था, जिसकी रक्षा स्वयं सूर्य देव और समुद्र देव कर रहे हैं। माना जाता है कि इंद्र को समुद्र में कुंडल और कवच छुपाते चंद्र देवता ने देख लिया था, जिन्होंने इनको प्राप्त करने की कोशिश की थी, परंतु वह असफल रहे।
वहीं कुछ शास्त्रज्ञों का मत है कि कर्ण का कवच और कुंडल छत्तीसगढ़ के बीजापुर में स्थित एक रहस्यमयी गुफा के अंदर मौजूद है। इस गुफा के पास रहने वाले लोग इस बात का दावा करते हैं कि श्राप के कारण इंद्रदेव का रथ इसी गुफा के पास धंस गया था, जिसके पहिए के निशान आज भी यहाँ मौजूद है। इसके बाद इंद्रदेव ने कवच और कुंडल को छत्तीसगढ़ में बीजापुर की एक गुफा में छुपा दिया था, जहां पर जाना खतरे से खाली नहीं है। लेकिन इस गुफा से आज भी पीली रंग की रोशनी निकलती है, जिसे कर्ण के कवच और कुंडल की रोशनी माना जाता है। इस गुफा के अंदर सूर्य की रोशनी आने का कोई स्थान नहीं है, जिससे ये माना जाए कि ये रोशनी सूरज के किरणों की है। हालांकि कर्ण के कवच और कुंडल कहाँ है, इसके बारे में अलग अलग कहावतें हैं। कोई बताता है कि कर्ण का कवच और कुंडल हिमालय में स्थित किसी गुफा में मौजूद है, तो कोई कहता है कि उड़ीसा में स्थित कोणार्क मंदिर में है, और कोई कहता है कि कर्ण का कवच और कुंडल इस गुफा में मौजूद है। दोस्तों, आशा है कि हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, और इसी प्रकार की भक्ति कथाओं के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय श्री राम।